बार चुनाव में क्या माहौल रहेगा, यहाँ के लोग ग्रामीण किनो वोट देंगे?
राजकुमार यादव का।
राजकुमार किनको वोट दीजिएगा?
राजकुमार यादव का।
राजकुमार यादव को।
हाँ।
का है? और वोट किनको दीजिएगा?
राजकुमार यादव को।
राजकुमार यादव हुआ आपका?
कलवतिया देवी।
कलवतिया देवी जी, इधर पूरा चुनाव का सरगर्मी तेज है, बहुत सारे पार्टी आ रहे हैं। यहाँ का ग्रामीण महिला लोग ज्यादा वोट देने का इच्छुक रखते हैं, किधर आप लोग का मत है?
राजकुमार यादव।
राजकुमार यादव।
हाँ, तीन तरह।
तीन तारा। बाबूलाल मरांडी जी है, कहा रहे हैं कि बीजेपी जब से आई है महिलाओं के लिए बहुत सारे आरक्षण दिए हैं, बहुत सारे दिए हैं, तो महिलाएं अक्सर बीजेपी को वोट देते हैं, तो आप बाबूलाल मरांडी को क्यों नहीं दे रहे हैं और इनको क्यों?
तो एक बाबूलाल मरांडी को जिताए हैं सभी मिल के, तो कहाँ हम लोग का रोडवा दे दिए?
तीन चार साल से
अब देखें कहाँ रोड है, देखे हैं कि नहीं?
हाँ, कुछ नहीं दिए हैं, अभी पाँच साल लगातार थे उन्होंने, बीजेपी में चले गए, जीतने के बाद उन्होंने बोला कि पूरा विकास की गंगा खास करके अपने क्षेत्र में बनाए हैं और बहाए हैं, कहाँ गया वो विकास?
कुछ नहीं। कुछ नहीं हम लोग का मिला,
कुछ नहीं मिला है।
नहीं।
तो इस बार वोट किनको दीजिएगा?
राजकुमार यादव को।
राजकुमार यादव को क्यों वोट दीजिएगा?
दुख से दुख तकलीफ होते हैं हम लोग का, कोई समस्या होते हैं तो इसका बुलाते हैं, आ जाते हैं इसका।
कौन आ जाते हैं?
राजकुमार यादव के जितना है ये लोग।
मतलब राजकुमार यादव कोई भी दुख समस्या होते हैं तो वो खड़े रहते हैं, आकर अपना समझकर वो मदद करते हैं।
हाँ, मदद करते हैं। अभी हम लोग इमरजेंसी में एगो गाड़ी नहीं इधर आते थे, तभी देखिए हम लोग बोले कि हम लोग का कुछ दीजिए, रोड बना दीजिए, नहीं अभी दीजिएगा पक्का तो हम लोग का माटी मरम भी करवा दीजिए कि इमरजेंसी में तो हम लोग का गाड़ी तो आएगा।
हाँ, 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 हाँ,
समस्या हम लोग का, किसी का बीमार पड़ जाते हैं, किसी का बच्चा होने वाला रहते हैं, कोई गाड़ी नहीं घुसने खोजता इधर, कि बहुत खराब रास्ता है।
हम्म। तो वो बम तो बोले कि हम जीतेंगे तो पूरा पक्का करवा देंगे।
हाँ, कि पक्का बनवा देंगे।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। क्या नाम हुआ आपका?
जसोधा देवी।
जसोधा देवी जी, क्या लग रहा है इस बार चुनाव में क्या माहौल रहेगा, यहाँ के लोग ग्रामीण किनो वोट देंगे?
राजकुमार यादव का।
राजकुमार यादव। अ, बताया जा रहा है यहाँ बगल में एक कैंडिडेट है, निरंजन राय है, बाबूलाल मरांडी जी है, क्यों नहीं देना?
बाबूलाल मरांडी क्यों देखिए जिताए हैं उसको, चार पाँच साल से जीते हैं, कुछ भी नहीं दिए हैं, रोड भी नहीं दिए हैं, और कुछ भी घर भी सब टूटा फूटा वो भी कुछ भी नहीं देते हैं।
हाँ, अ, ये ग्राम पूरा चारों साइड जंगल से लेस है, चारों साइड जंगल वन विभाग का है, बीच में आप लोग रहते हैं। अ, कभी बहुत सारे समस्या का सामना करना पड़ता है। तो अभी वर्तमान जो इससे पहले विधायक थे बाबूलाल मरांडी जी, अभी भी हैं, तो क्या लग रहा है उनसे ज़्यादा माहौल मिलेगा कि या राजकुमार यादव से मिलेगा?
राजकुमार यादव का।
राजकुमार यादव।
राजकुमार यादव का।
अ, क्या नाम राजकुमार यादव को क्यों आप लोग वोट देना चाहते? लग रहा है वो हर दुख दुख में साथ होंगे।
हाँ, दुख सुख में साथ देते हैं ना, जब बुलाते हैं तब आ जाते हैं।
आ जाते हैं।
हाँ, आ जाते हैं। कोई चीज़ के मामला भी रहते हैं तभी आ जाते हैं। और अपना jharkhand में जिताने का भी राजकुमार यादव के अच्छा है, ठीक है।
अच्छा।
हाँ।
आ, क्या नाम हुआ आपका?
जयंती देवी।
आ, किनको वोट दीजिएगा?
राजकुमार यादव को।
राजकुमार यादव। देखिए बहुत सारे महिला, देखिए बूढ़ी दादी है, आ, की नाम होले?
राजकुमार यादव। हम
हाँ, हाँ?
किनको वोट दीजिएगा?
राजकुमार यादव हाँ।
राजकुमार यादव को। का है, विकास करेंगे वो जीतेंगे तो?
तो ना करते ना करते।
हाँ, भरोसा है कि राजकुमार यादव, इससे पहले भी राजकुमार यादव रहे, कैसा विकास हुआ था इनके पहले जब वो थे विधायक?
तो ना
ठीक है, ठीक ठीक हुआ था, हाँ ठीक हुआ।
ठीक था। हाँ, देखिए ये दादी देख लीजिए, पूरा झुलझुल है, लगभग साठ प्लस कितना उम्र हुआ है?
अब बहुत उम्र भई गेलो।
बहुत उम्र हो गया है। वोट देने जाते हैं ना, किनको दीजिएगा?
जी भाई। वकाला राजकुमार यादव।
राजकुमार यादव के।
हाँ।
बाबूलाल मरांडी को काहे नहीं दीजिएगा?
ला देबै कतबो गड़िया घुसा
हाँ, पेंशन दिलवाबो खून।
अभी तो जीते हैं सब, वो तो पूरा एकदम हुलकी मारने भी नहीं आते हैं वो।
हाँ।
कौन
बबलाल नहीं, बबलाल मरांडी नहीं आए।
कभी यहाँ नहीं आए? देख लीजिए बाबूलाल मरांडी जी पूरा jharkhand को है जो कहना चल रहे हैं कि पूरा jharkhand में हमारी सरकार रहेगी, बीजेपी की सरकार रहेगी, लेकिन इस गांव में देख लीजिए उन्हीं का क्षेत्र से आता है और तीसरी प्रखंड से आता है, लेकिन जीतने के बाद इनका कहना है कि एक दिन भी हमारे गांव नहीं आए हैं, इसलिए हम लोग उनको नहीं जानते हैं। हम इतना तक आज तक देखे नहीं है कि कौन है बाबूलाल मरांडी, और हम लोग वोट और सिर्फ और सिर्फ माले पार्टी को देंगे, राजकुमार यादव जी को देंगे। देखिए लाठी लेकर आए हैं, क्या नाम हुआ?
मुंदिरका देवी।
मुंदिरका देवी जी। आ, आपका गांव का नाम क्या हुआ?
लड़वा टाण हको।
लेढ़वा टाड़।
हाँ।
तीसरी में पड़ता है।
हाँ।
किनको वोट दीजिएगा?
जे एकरे में से देबै अबरी देखे हमनी के बहुत ही गाँव में तकलीफ हो।
हाँ।
परब सब व्रत होवो हो।
हाँ।
हरा तालाब ना हो।
ना है।
ना है तालाब, पानी सूख जा है।
आ, पानी से मतलब हर चीज का समस्या है।
हाँ हाँ, या हर चीज के दुख होतु हो है।
अब अभी विधायक आपका पाँच साल रहे हैं बाबूलाल मरांडी, कैसा विकास किए हैं?
हाँ। कुछ न तो एकदम कोई चीज के नहीं थी कैलथु।
कुछ नहीं।
कुछ नहीं।
इस बार किनको वोट दीजिएगा?
ऐसा देबै वह राजकुमार कोई रहल हथु ओकरे में देबो अबरी अबरी तोहरो देबो अथी कर अबरियो देखबो।
राजकुमार यादव को देखिएगा, वोट दे करके ये विकास करते हैं या नहीं करते हैं?
हर हाँ। हाँ।
लग रहा है राजकुमार यादव जब आएंगे तो पूरा विकास करेंगे, आपका हर गांव घर का जो समस्या समाधान होगा।
हाँ। हाँ।
होगा।
हाँ।
देखिए, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए यहाँ इनका कहना है कि राजकुमार यादव से हमारी उम्मीद है और इस उम्मीद के साथ उनको हम वोट देंगे कि ताकि हमारे गांव विकास होगा, हमारा घर विकास हो। ये रोड देख लीजिए, कच्ची रोड है और ये रोड में अभी लोग आने जाने में असमर्थ है, लेकिन यहाँ के कुछ ग्रामीण लोग हैं जो इसको अपने द्वारा इनको क्लियर करवाएं कि नहीं आने जाने में समस्या ना होगी और इनको लेकर बनाएंगे।
ना है बाबू एक व्रत करो के बड़ी भारी दुख तकलीफ अभी भी जाके देख ले सको है।
बड़ी दुख तकलीफ ना, देख लीजिए बाबूलाल मरांडी जी jharkhand का मसीहा बोले जाने वाले हैं, बोले jharkhand का हम विकास पुरुष बनेंगे।
बड़ी हाँ पानी सूख जाए एकदम से।
और अभी आने वाला समय में हमेशा देखते हैं हेमंत सोरेन पे कटाक्ष करते हैं, लेकिन आज जब इनके गांव इनके क्षेत्र आए हैं तो लोग इन्हीं पे कटाक्ष कर रहे हैं।
तनी बड़के इतनी बड़के धूप में व्रत करो भगवान के व्रत।
बाकी इनके लिए क्या कहना आप comment में जरूर बताइएगा। आ, कुछ लोग आ गए, इनसे भी बातचीत करेंगे और आपको बताएंगे। ताल तक यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप देख रहे हैं KDL News, हमें सूरज कुमार, जय हिंद।